दोस्तों, इससे पहले हमने दो पार्ट्स किए थे वर्ल्ड जियोग्राफी पर, अब आज तीसरा पार्ट होगा। इसमें हम और कुछ इम्पोर्टेंट ऑब्जेक्टिव्स करेंगे वर्ल्ड जियोग्राफी पर। पहला ऑब्जेक्टिव है continent having largest area in equatorial belt. इनमें से कौन सा ऑप्शन होगा? क्या वो एशिया होगा, अफ्रीका होगा, नॉर्थ अमेरिका होगा या यूरोप होगा? जब स्टूडेंट देखेगा कि लार्जेस्ट एरिया तो वो कंफ्यूज हो जाएगा। तो जिनको आता भी होगा ये क्वेश्चन वो भी गलत ऑप्शन देगा, क्योंकि आपको पता है कि लार्जेस्ट एरिया तो एशिया का है, लार्जेस्ट पॉपुलेशन और लार्जेस्ट एरिया तो एशिया कॉन्टिनेंट की है। तो जब स्टूडेंट देखेगा यहाँ पे तो लार्जेस्ट एरिया दिया गया है तो वो डेफिनेटली एशिया को ही टिक मारेगा। जबकि लार्जेस्ट एरिया इन, ये कहता है कि largest area in equatorial belt है, तो यहाँ पे जो आपका ऑप्शन होगा वो अफ्रीका होगा। इक्वेटोरियल बेल्ट में सबसे ज़्यादा एरिया अफ्रीका का होता है, तो यहाँ पे जो ऑप्शन होगा वो अफ्रीका होगा, ठीक, अफ्रीका होगा। अगर एरिया के हिसाब से देखेंगे कि लार्जेस्ट एरिया किस कॉन्टिनेंट का है, वो एशिया का, दूसरे नंबर पे आता है अफ्रीका। और जो ये जो यूरोप है, यूरोप ये सेकंड स्मॉलेस्ट कॉन्टिनेंट माना जाता है, यानी कि फर्स्ट फर्स्ट नंबर पे जो स्मॉलेस्ट कॉन्टिनेंट है वो है ऑस्ट्रेलिया, सेकंड पे जो आता है वो है यूरोप, ठीक। लेकिन अगर क्वेश्चन आ जाए कि इक्वेटोरियल बेल्ट में सबसे ज़्यादा एरिया किसका है, तो वो अफ्रीका का होगा फर्स्ट, तो इसका जो ऑप्शन होगा वो सेकंड ऑप्शन होगा, ठीक। फिर यहाँ पे है continental shelf are, continental shelf क्या होता है? क्या ये they are highly sedimented, क्या ये हाईली सेडिमेंटेड होते हैं? क्या they are rich in fishing, क्या ये फिशिंग में रिच होते हैं कॉन्टिनेंटल शेल्फ्स? और है they have abrupt fall towards continental slope, यहाँ पे स्लोप है, abrupt fall towards continental slope, यहाँ पे स्लोप है, ठीक। They have abrupt, क्या ये एब्रप्टली इसका जो स्लोप कॉन्टिनेंटल स्लोप होता है क्या वो एब्रप्टली फॉल होता है? तो इसका जो चौथा ऑप्शन है ऑल ऑफ एबो, तो इनमें से कौन सा ऑप्शन आ जाएगा? इनमें से जो ऑप्शन आ जाएगा वो आ जाएगा ऑल ऑफ एबो, यानी कि कॉन्टिनेंटल शेल्फ हाईली सेडिमेंटेड भी होता है, फिशिंग के लिए भी रिच होता है, और इसका जो कॉन्टिनेंटल स्लोप होता है वो एब्रप्टली फॉल होता है, ठीक। तो इसका जो ऑप्शन होगा वो डी पार्ट होगा, ठीक।
Continent that have mirror image, continent that are mirror image of each other, वो कॉन्टिनेंट जो आपस में मिलते जुलते हैं, जिनकी शक्लें आपस में मिलती जुलती है, जिनकी आउटर बाउंड्री आपस में मिलती जुलती है, वो कौन से कॉन्टिनेंट्स? क्या वो नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका है, क्या वो एशिया और अफ्रीका है, क्या वो अफ्रीका और साउथ अमेरिका है, क्या वो यूरोप और एशिया है? तो इसका आंसर होगा अफ्रीका और साउथ अमेरिका। अगर आप देखोगे ना, अफ्रीका और साउथ अमेरिका की जो बॉर्डर है ना, वो तकरीबन मिलती जुलती है, इस तरीके की बॉर्डर तकरीबन मिलती जुलती बॉर्डर है एशिया और अफ्रीका की, ठीक। इसीलिए इनको कहते हैं mirror image of each other, ठीक। Sea without having coastal line, वो समंदर जिसका कोई भी कोस्टल लाइन नहीं है, क्या वो नॉर्थ सी है, क्या वो सारगोसा सी है, क्या वो बाल्टिक सी है, क्या वो बेरिंग सी है? इसका जो ऑप्शन आ जाएगा, आंसर आ जाएगा वो सारगोसा सी। सारगोसा सी के लिए कोई भी कोस्टल लाइन नहीं होती, यानी कि इस, इस, इसका, इसके साथ कोई भी कोस्ट नहीं मिलता है, तो इसीलिए इसका जो ऑप्शन होगा वो सारगोसा सी हो, होगा, ठीक। Wide inlet of sea usually concave in shape is termed as, wide inlet of sea जिसकी शेप कनकेव होती है, यानी कि इनलेट ऑफ सी यानी कि ये समंदर रिवर का जब रिवर स्ट्रीम्स फ्लो होते हैं इसमें सी में, तो यहाँ पे जो इसका इनलेट होगा सी का वो किस शेप का होगा, वो कनकेव शेप का होगा, और उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम बे कहते हैं, याद रखना। वो wide inlet of sea usually concave in shape, जो कनकेव शेप होता है यानी कि इनलेट ऑफ सी जो जिसकी शेप होती है वो कनकेव शेप होती है, और इसको हम बे कहते हैं। क्या कहते हैं हम इसको? बे कहते हैं, इसको हम कहते हैं, ये इम्पोर्टेंट है। तो इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम बे कहते हैं, ठीक, इसको हम बे कहते हैं। एक और ऑब्जेक्टिव है कि मैरियन ट्रंच कहाँ पे पाया जाता है? Mariana trench western Pacific Ocean में पाया जाता है। कहाँ पे पाया जाता है? तो क्वेश्चन आ सकता है कि मैरियन ट्रंच कहाँ पे पाया जाता है, उसमें दो तीन ऑप्शंस होंगे, तो उसमें जो आपका ऑप्शन होगा वो होगा वेस्टर्न पैसिफिक ओशन, ठीक, वेस्टर्न पैसिफिक ओशन में मैरियन ट्रंच पाया जाता है, ठीक। एक और ऑप्शन क्वेश्चन है कि sea connected by Panama canal, कौन कौन से सीज या कौन कौन से ओशंस, यहाँ पे हम ओशंस लिखेंगे, ओशंस भी, यहाँ पे कौन कौन से सीज और ओशंस कनेक्ट होते हैं पानामा कैनाल से? क्या अटलांटिक ओशन होता है पैसिफिक ओशन से कनेक्ट, या इंडियन ओशन होता है पैसिफिक ओशन से कनेक्ट? यहाँ पे जो आपका आंसर होगा वो होगा अटलांटिक ओशन होगा कनेक्ट पैसिफिक ओशन से, ये इंपॉर्टेंट है, अटलांटिक ओशन कनेक्ट होगा पैसिफिक ओशन से, ठीक, ये आपका आंसर बन जाएगा यहाँ। अगर हम लैंड की बात करेंगे, लैंड, लैंड, लैंड की अगर हम बात करें तो लैंड में जो हाईएस्ट माउंटेन पीक दुनिया में कौन सा माना जाता है, वो है माउंट एवरेस्ट, वो तो पता है सबको, माउंट एवरेस्ट। लेकिन अगर हम बात करें समंदर की, सी की, अगर हम वर्ल्ड की बात करेंगे ना, वर्ल्ड की, वर्ल्ड में जिसमें सी भी आता है और समंदर और लैंड भी आ जाता है, उसमें अगर हाईएस्ट पीक आपको बताया जाएगा कौन है, तो वो माउंट एवरेस्ट नहीं है, वो, वो है माउंटेन मुनाकिया, वो है माउंटेन मुनाकिया, वो है माउंटेन मुनाकिया, याद रखना माउंटेन मुना, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, मुना, मुनाकिया, माउंटेन मुनाकिया, माउंटेन मुनाकिया माउंट एवरेस्ट से भी हाई है। ये कहाँ पे पाया जाता है? ये हवाई में पाया जाता है। कहाँ पे? हवाई में पाया। ये हवाई कहाँ पे पाया जाता है? ये पैसिफिक ओशन में पाया जाता है। कहाँ पे? पैसिफिक ओशन में पाया जाता है। तो यहाँ पे जो आपको याद रखना है कि, यहाँ पे जो आपको याद रखना है कि आ, समंदर का, सीज या ओशंस का सबसे बड़ा पीक, माउंटेन पीक कौन सा है? तो मुनाकिया, मुनाकिया, मुनाकिया। ये जो मुनाकिया है ना, ये हवाई में पाया जाता है। कहाँ पे? हवाई में पाया। ये हवाई कहाँ पे पाया जाता है? ये पैसिफिक ओशन में पाया जाता है। कहाँ पे पाया जाता है? ये पैसिफिक ओशन में पाया जाता है। ठीक, ये पैसिफिक ओशन में पाया जाता है। एक मिनट, ये पैसिफिक ओशन में पाया जाता है, ये इंपॉर्टेंट है, ये पैसिफिक ओशन में पाया जाता है। तो इसका जो ऑप्शन होगा, आंसर होगा वो तीसरा ये होगा, पैसिफिक ओशन, पैसिफिक ओशन इसका आंसर होगा। ठीक, एक और ऑब्जेक्टिव है कि busiest and most important sea route of the world कौन सा है? बुजिएस्ट और most important sea route world का कौन सा है? याद रखना, इसका जो आंसर होगा वो नॉर्थ अटलांटिक सी रूट होगा। नॉर्थ अटलांटिक सी रूट जो होगा उसको बुजिएस्ट और मोस्ट इम्पॉर्टेंट सी रूट दुनिया में माना जाता है।
बुजिएस्ट और मोस्ट इंपॉर्टेंट सी रूट दुनिया में कौन सा सी रूट माना जाता है? नॉर्थ अटलांटिक सी रूट, याद रखना, नॉर्थ अटलांटिक सी रूट माना जाता है, ठीक। Land locked sea in the world कौन सा है? कौन सा land locked sea in the world है? उस सी का नाम है एरल सी। क्या है उस सी का नाम? Aral sea. Aral sea land locked sea in the world है, बहुत इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव है, याद रखना, ठीक। ग्रेट बैरियर रीफ जो मीडिया में बहुत ज़्यादा है, क्योंकि इसको बहुत नुकसान हुआ हुआ है, एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन हुई है। ये जो ग्रेट बैरियर रीफ ये कहाँ पे पाया जाता है? ये ग्रेट बैरियर रीफ जो है ये ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। कहाँ पे? ये ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। तो ग्रेट बैरियर रीफ कहाँ पे पाया जाता है? ये ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। इंपॉर्टेंट है, ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है, ठीक। अच्छा, coral reef are counterpart of, coral reef जो है जैसे ज़मीन पे ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट्स होते हैं, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट्स होते हैं, याद रखना, जैसे ज़मीन पर ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट्स होते हैं उसी तरीके उसी तरीके से समंदर में कोरल रीफ्स होते हैं, समंदर में कोरल रीफ्स होते हैं। तो इसीलिए इन कोरल रीफ्स को हम क्या कहते हैं? Counterpart of tropical rain forests, ठीक। आप मुझे उम्मीद है कि आपको पसंद आ गया होगा। ये जो लेक टिटिका है ना, यहाँ पे लेक टिटिका याद रखना, ये जो लेक टिटिका है हाईएस्ट लेक दुनिया वर्ल्ड का सबसे हाईएस्ट लेक माना जाता है। लेक टिटिका वर्ल्ड का सबसे हाईएस्ट लेक माना जाता है। लेक टिटिका जो है ये हाईएस्ट लेक ऑफ वर्ल्ड माना जाता है, हाईएस्ट लेक ऑफ वर्ल्ड माना जाता है। और ये लेक टिटिका है कहाँ पे? ये लेक टिटिका है यूरोप में, यूरोप में ये लेक टिटिका पाया जाता है। ये दुनिया का सबसे हाईएस्ट लेक माना जाता है। वर्ल्ड लार्जेस्ट लेक, दुनिया का सबसे लार्जेस्ट लेक कौन सा लेक माना जाता है? कैस्पियन सी। सी से कंफ्यूज नहीं होना, सी से कंफ्यूज नहीं होना। कैस्पियन सी दुनिया का सबसे बड़ा लेक माना जाता है। कैस्पियन सी दुनिया का सबसे बड़ा लेक माना जाता है, ठीक।
ठीक। तो डीपेस्ट लेक दुनिया का कौन सा माना जाता है? लेक कैटर, लेक कैटर जो यूएसए में है, इसको हम deepest lake of the world कहते हैं। Deepest lake of the world lake Crater जो यूएसए में पाया जाता है। लार्जेस्ट लेक ऑफ अफ्रीका कौन सा लेक है? Lake Victoria. Lake Victoria Africa का सबसे बड़ा लेक कौन सा लेक है? लेक विक्टोरिया, ये इंपॉर्टेंट है। दुनिया की सबसे बड़ी इरिगेशन कैनाल कौन सी है? वो है इंदिरा गांधी कैनाल। इंदिरा गांधी बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इंदिरा गांधी कैनाल, ठीक। अच्छा, Indira Gandhi canal. Largest island of Indian Ocean कौन सा है? Largest island of Indian Ocean कौन सा है? वो है तस्मानी, तस्मानिया आइसलैंड। ये तस्मानिया आइलैंड कहाँ पे पाया जाता है? ये ऑस्ट्रेलिया कॉन्टिनेंट में पाया जाता है। ये ऑस्ट्रेलिया कॉन्टिनेंट में पाया जाता है। ये इंडियन ओशन का सबसे बड़ा आइसलैंड माना जाता है। इक्वेटर पासेस थ्रू, इक्वेटर किसके पास होता है? बुनर, बुनेरिया आइसलैंड के पास थ्रू होता है। बुनेरिया, ये बुनेरिया आइसलैंड कहाँ पे पाया जाता है? ये नॉर्थ अमेरिकन कॉन्टिनेंट में पाया जाता है। नॉर्थ अमेरिकन कॉन्टिनेंट में ये बुनुरा, बुनुरिया आइसलैंड पाया जाता है। ये नॉर्थ अमेरिकन कॉन्टिनेंट में ये बुनुरिया आइसलैंड पाया जाता है। इसके थ्रू पास होता है इक्वेटर। इसके थ्रू क्या पास होता है? इक्वेटर इस, इस आइसलैंड के थ्रू पास होता है। Greatest archipelago in the world, gold नहीं है यहाँ पर, है वर्ल्ड है, इन द वर्ल्ड है यहाँ पे, इन द वर्ल्ड दुनिया का सबसे बड़ा आर्चियोपेलागो कौन सा है? अब आप कहोगे कि आर्चियोपेलागो क्या है? ये ग्रुप ऑफ आइसलैंड्स होते हैं। ग्रुप ऑफ आइसलैंड्स को हम आर्चियोपेलागो कहते हैं। दुनिया का सबसे बड़ा आर्चियोपेलागो कौन है? तो याद रखना इसका जो आंसर होगा वो इंडोनेशिया होगा, वो इंडोनेशिया होगा, ठीक। लॉन्गेस्ट रिवर ऑफ एशिया कौन सा है? एशिया का सबसे लॉन्गेस्ट रिवर कौन सा है? रिवर यंगताजी, रिवर यंगताजी। ये, ये रिवर यंगताजी कहाँ पे है? ये चाइना में पाया जाता है, ये चाइना में पाया जाता है। थर्ड लॉन्गेस्ट रिवर माना जाता है, थर्ड लॉन्गेस्ट रिवर ये माना जाता है, ठीक। ये आपको याद रह, रखना होगा। अच्छा, अच्छा लार्जेस्ट, अच्छा सॉरो ऑफ चाइना किस लेक को कहते हैं? एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, सॉरो ऑफ चाइना किस लेक, किस रिवर को कहते हैं? रिवर हाहू, हाहू, रिवर हाहू को सॉरो ऑफ चाइना कहते हैं, ठीक। लार्जेस्ट ड्रेनेज बेसिन दुनिया में कौन सी ड्रेनेज बेसिन मानी जाती है? Largest drainage basin Mississippi drainage basin. याद रखना मिसिसिपी ड्रेनेज बेसिन दुनिया की सबसे लार्जेस्ट ड्रेनेज बेसिन मानी जाती है, ठीक।
दुनिया का सबसे बड़ा डेल्टा, डेल्टा कौन सा डेल्टा है? कौन से डेल्टाज दुनिया के सबसे बड़े डेल्टाज है? गंगा ब्रह्मपुत्रा डेल्टाज, गंगा ब्रह्मपुत्रा डेल्टाज दुनिया के सबसे बड़े डेल्टाज माने जाते हैं। अच्छा, आश्तामुदी क्या आ, कायल क्या है? ये एक लैगून है। आश्तामुदी, आश्तामुदी कायल एक लैगून है, याद रखना। आश्तामुदी कायल एक लैगून है, ये इंपॉर्टेंट है। आश्तामुदी कैनल क्या है? कायल, आश्तामुदी कायल क्या है? ये एक लैगून है। हिमायत सागर, हिमा, हिमायत सागर क्या है? हिमायत सागर एक आर्टिफिशियल स्वीट वाटर लेक है, ये आर्टिफिशियल स्वीट वाटर लेक है, ये आर्टिफिशियल स्वीट वाटर लेक है। डल लेक जो है इस, इसको कहते हैं हम residual sweet water, residual अब ये नहीं रहा लेकिन था ये residual sweet water, residual sweet water, residual sweet water. फिर सोगमो लेक क्या है? सोगमो लेक क्या है? सागमो लेक जो है वो ग्लेशियर लेक है, याद रखना। साग, सागमो लेक एक ग्लेशियर लेक है, ये चाइना में पाया जाता है इस लेक सागमो लेक, ये एक ग्लेशियर लेक है, याद रखना, ये एक ग्लेशियर लेक है। तो आस्तामुदी एक लैगून है, हिमायत सागर एक आर्टिफिशियल स्वीट लेक है, Dal lake residual sweet water lake है और सागमो लेक एक ग्लेशियर लेक है। ठीक, यहाँ पे आपको समझ आ गया होगा। Asia has largest inland drainage. Asia continent में, एशिया कॉन्टिनेंट में सबसे बड़ा इनलैंड ड्रेनेज है। क्यों क्यों क्यों? वजह है कि यहाँ पे रेनफॉल सीजनल होती है और बहुत ज़्यादा रेनफॉल होती है, सीजनल रेनफॉल होती है और स्कैंटी रेनफॉल होती है, इस वजह से यहाँ पे लार्जेस्ट इनलैंड ड्रेनेज पाया जाता है, लार्जेस्ट इनलैंड ड्रेनेज पाया जाता है, स्कैंटी और सीजनल रेनफॉल होती है। ठीक, इसीलिए यहाँ पे लार्जेस्ट इनलैंड ड्रेनेज पाया जाता है। ठीक, अच्छा, कौन सी स्ट्रेट सेपरेट करती है ऑस्ट्रेलिया को तस्मानिया के साथ? कौन सी स्ट्रेट सेपरेट करती है ऑस्ट्रेलिया और तस्मानिया को? तस्मानिया एक आइलैंड है, ऑस्ट्रेलिया कॉन्टिनेंट है, तो Bass Strait, Bass Strait Tasmania और ऑस्ट्रेलिया को सेपरेट करती है। तो ये इंपॉर्टेंट याद रखना कि Tasmania strait, Bass Strait separate करती है ऑस्ट्रेलिया को तस्मानिया से। रेड क्लिफ लाइन ये बाउंड्री है इंडिया और पाकिस्तान बाउंड्री, यानी कि एलओसी को हम क्या कहते हैं? Red Cliff line. Line of actual control है जो चाइना के साथ मिलती है, उसको हम कहते हैं मैकमोहन लाइन। अफगानिस्तान के साथ जो लाइन लाइन आ, मिलती है, बॉर्डर मिलती है, उसको हम कहते हैं अफगान डूरंड लाइन। क्या कहते हैं उसको? Durand line.
तो पाकिस्तान और इंडिया के साथ जो बॉर्डर मिलती है उसको कहते हैं रेड क्लिफ लाइन। चाइना और इंडिया के साथ जो बॉर्डर मिलती है मैकमोहन लाइन। और अफ़गानिस्तान और इंडिया के साथ जो बॉर्डर मिलते हैं उसको कहते हैं हम डूरंड लाइन। ठीक, एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कि अफ्रीका और यूरोप के दरमियान कौन सी स्ट्रेट पाई जाती है? Gibraltar Strait, Strait of Gibraltar, Strait of Gibraltar या गिब्राल्टर स्ट्रेट। ये जो गिब्राल्टर स्ट्रेट है याद रखना, ये जो गिब्राल्टर स्ट्रेट है ये मिलाता है किसको? ये मिलाता है स्ट्रेट ऑफ गिब्राल्टर आपस में मिलाता है, एक मिनट, स्ट्रेट ऑफ गिब्राल्टर आपस में मिलाता है अटलांटिक ओशन को मेडिटेरेनियन सी के साथ। ये भी याद आप इम्पोर्टेंट, ये भी याद रखना। स्ट्रेट ऑफ गिब्राल्टर में जो ये जो स्ट्रेट ऑफ गिब्राल्टर है, ये जो स्ट्रेट ऑफ गिब्राल्टर है ये मिलाता है किसको? ये मिलाता है आ, एशिया को अफ्रीका के साथ। पहला पॉइंट है आप याद याद रखना, एशिया कॉन्टिनेंट को अफ्रीका कॉन्टिनेंट के साथ, और ये मिलाता है मेडिटेरेनियन सी को, याद रखना मेडिटेरेनियन सी को अटलांटिक ओशन के साथ, अटलांटिक ओशन के साथ स्ट्रेट ऑफ गिब्राल्टर मिलाता मिलाता है एशिया को अफ्रीका के साथ और और मेडिटेरेनियन सी को अटलांटिक ओशन के साथ। ठीक, Suez Canal, Suez Canal, Suez Canal जो है ये मिलाता है रेड सी को मेडिटेरेनियन सी के साथ, ये मिलाता है मेडिटेरेनियन सी। गिब्राल्टर क्या मिलाता है? मेडिटेरेनियन सी को अटलांटिक ओशन के साथ। सुएज कैनाल मिलाता है मेडिटेरेनियन सी और रेड सी को आपस में, मेडिटेरेनियन सी और रेड सी को आपस में। और ये सुएज कैनाल जॉर्डन और इजिप्ट के दरमियान पाया जाता है। कहाँ पे पाया जाता है? जॉर्डन और इजिप्ट के दरमियान पाया जाता है। यहाँ पे ऑयल ऑयल का यहाँ पे बहुत ज़्यादा ट्रांसपोर्टेशन, ऑयल ट्रांसपोर्टेशन यहाँ पे बहुत ज़्यादा होती है। फिर यहाँ पे एक और स्ट्रीट जिसको हम मैगलियन स्ट्रीट कहते हैं, क्या कहते हैं? मैगलियन स्ट्रीट, मैगलियन स्ट्रीट ये किसके दरमियान होता है? ये चिल्ली और टेविडल फिगो के दरमियान होता है। मैगलियन स्ट्रीट जो होती है ये चिल्ली और टेविडल फैगो के दरमियान होती है। मैगलियन स्ट्रीट जो होती है चिल्ली और टेविडन फैगो के दरमियान होती है, ये इम्पोर्टेंट है। एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट है आदम्स ब्रिज। आदम्स ब्रिज कहाँ पे है? ये है पलक स्ट्रीट में, पलक स्ट्रीट में पाया जाता है आदम्स ब्रिज, याद रखना पलक स्ट्रीट में आदम्स ब्रिज पाया जाता है। पलक स्ट्रीट मिलाता है किसको? ये मिलाता है श्रीलंका को, आ, या सेपरेट करता है श्रीलंका और इंडिया को, श्रीलंका और इंडिया को।
और यहाँ पे आदम्स ब्रिज पाया जाता है। ये आदम्स ब्रिज होता क्या है? ये छोटे छोटे सैंड ड्यून्स होते हैं, छोटे छोटे सैंड ड्यून्स होते हैं, इस तरीके के सैंड ड्यून्स होते हैं। ये मिलाता है, ये जो सैंड ड्यून्स होते हैं, सैंड ड्यून्स, इनको हम आदम्स ब्रिज कहते हैं। ये मिलाता है किसको? ये मिलाता है रामेश्वरम को, रामेश्वरम को तलाई मन्नार से। किसी के साथ? तलाई मन्नार के साथ। ये तलाई मन्नार कहाँ पे? ये श्रीलंका में है। और ये रामेश्वरम कहाँ पे है? ये इंडिया में है। तो रामेश्वरम और तलाई मन्नार को आपस में मिलाता है ये आदम्स ब्रिज। ये छोटे छोटे सैंड ड्यून्स होते हैं। ठीक ठीक। फिर यहाँ पे स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ होते हैं। स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ ये किसके दरमियान होता है? ये गल्फ ऑफ पर्शिया और गल्फ ऑफ ओमान को आपस में मिलाता है। गल्फ ऑफ पर्शिया और गल्फ ऑफ ओमान को ये आपस में मिलाता है। और ये किसके दरमियान होता है? ये ईरान और ओमान के दरमियान होता है। ईरान एंड ओमान के दरमियान स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ पाया जाता है और ये मिलाता है गल्फ ऑफ पर्शिया को गल्फ ऑफ ओमान के साथ। ठीक। एक और स्ट्रेट है जिसको हम कहते हैं स्ट्रेट बाबुल अल मंदब, स्ट्रेट बाबुल अल मंदब। ये जो स्ट्रेट बाबुल अल मंदब है ये मिलाता है जिबूती को यमन के साथ, जिबूती को ये यमन के साथ मिलाता है और ये रेड सी में पाया जाता है। स्ट्रेट बाबुल अल मंदब मिलाता है जिबूती को यमन के साथ और ये मिलाता है रेड सी को, रेड सी को गल्फ ऑफ आइडन के साथ, रेड सी को गल्फ ऑफ आइडन के साथ ये मिलाता है। स्ट्रेट बाबुल अल मंदब ये जिबूती और यमन के दरमियान होती है और ये मिलाता है रेड सी को गल्फ ऑफ आइडन के साथ। ठीक। फिर स्ट्रेट ऑफ मलक्का ये अंडमान सी में होता है, अंडमान सी में होता है, अंडमान सी में होता है और ये मिलाता है मलेशिया को, मलेशिया को इंडोनेशिया के साथ, या सेपरेट करता है मलेशिया को इंडोनेशिया के साथ। ठीक, इंडोनेशिया से। ठीक। फिर यहाँ पे स्ट्रेट ऑफ सुंदा, ये जो स्ट्रेट ऑफ सुंदा ये जावा सी में पाया जाता है। कहाँ पे पाया जाता है? जावा सी में पाया जाता है। यहाँ तक मुझे उम्मीद है कि आपको समझ आ गया होगा।